नमस्कार, सलाम, मेरा नाम है निशांत। आज फिर आपके सामने लेकर हैं एक न्यू वीडियो। आज के वीडियो में क्या है खास? आज के वीडियो में हम आपको कोरलड्रॉ में चैप्टर 45 बताएंगे। जी हाँ, आज हम आपको coreldraw में चैप्टर 45 बताएंगे, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए सीखते हैं coreldraw का चैप्टर 45। चैप्टर 45 स्टार्ट करने से पहले मैंने लास्ट वीडियो में चैप्टर 44 बताया था, आपको ऊपर में एक लिंक दिख रहा होगा, आप उससे क्लिक करके सीख सकते हैं coreldraw का चैप्टर 44। तो स्टार्ट करते हैं 45। लास्ट वीडियो में मैंने आपको ऑब्जेक्ट में पर्सपेक्टिव का यूज़ करना बताया था। आज हम आपको बताएंगे convert to curve. Convert to curve का कैसे यूज़ करते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। कन्वर्ट टू कर्व का यूज़ हम किसी शेप में या किसी भी टेक्स्ट में हम इसका यूज़ करते हैं। तो कैसे हम यूज़ करते हैं आइए देखते हैं। सबसे पहले हम कोई भी शेप ले लेते हैं। यहाँ से हमने एक शेप ले लिया, ये देखिए शेप आ गया और इसको कलर कर देते हैं। अभी क्या है कि अगर हम इस शेप में बिना कर्व के मॉडिफाई करेंगे तो ये मॉडिफाई नहीं होगा, तो ये राउंड हो रहा है, ये बस ओनली राउंड हो रहा है। तो हमें इसे मॉडिफाई करना है, अपने अकॉर्डिंग नोट्स को मुझे मूव करना है, तो वो जब हम कर्व करेंगे तब हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो क्या करेंगे, हम इसे सबसे पहले कर्व करेंगे, तो इसको सेलेक्ट करेंगे, ऑब्जेक्ट में जाएंगे and convert to curve, control Q shortcut है इसका कन्वर्ट टू कर्व का। अब ये कन्वर्ट टू कर्व हो गया, ये कर्व में कन्वर्ट हो गया। अब आप शेप टूल लीजिए और आप इसे मॉडिफाई कीजिए। ये देखिए, जैसे भी आप इसे मॉडिफाई करना चाहते हैं अब इसको वैसे मॉडिफाई कर सकते हैं। ऐड कर दीजिए पॉइंट। तो जैसे ही आप इसको कन्वर्ट टू कर्व करेंगे आप शेप को अपने अकॉर्डिंग मॉडिफाई कर सकते हैं। तो इसका पहला यूज़ ये है। सेकेंड यूज़ इसका, हम कोई भी टेक्स्ट लेते हैं, टेक्स्ट हमने यहाँ पे टाइप कर लेते हैं, हमने यहाँ पे टाइप कर लिया। अभी ये जो टेक्स्ट हमने लिखा है ये अभी टेक्स्ट फॉर्म में है, हमें इसे कर्व करना है। जैसे ही हम इसे कर्व करेंगे तो वो फॉन्ट फॉर्मेट से हट जाएगा। देखिए अभी ये फॉन्ट फॉर्मेट में है, ये हम इसमें मॉडिफाई कर सकते हैं, टाइप कर सकते हैं, लेकिन हम जैसे ही इसको कर्व करेंगे, ऑब्जेक्ट में जाते हैं एंड कन्वर्ट टू कर्व, अब ये फॉन्ट में नहीं रहा। आप इसे सिंगल सिंगल टेक्स्ट को भी आप मॉडिफाई कर सकते हैं। जैसे कि शेप टूल लीजिए आप और ये दोनों नोट्स को पकड़िए, आप इसे मॉडिफाई कर दीजिए। देखिए मॉडिफाई हो गया। यहाँ से एन को बढ़ा दीजिए, ये दोनों नोट्स को पकड़िए आप शेप टूल से, ये दोनों नोट्स को पकड़िए, इसे खींच के नीचे कर दीजिए। इस तरीके से आप टेक्स्ट को आप कर्व कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग उसे मॉडिफाई कर सकते हैं। और जब कर्व हो जाएगा तो वो फॉन्ट फॉर्मेट में नहीं रहेगा, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो कर्व आप समझ गए होंगे कि कर्व का हम क्या यूज़ करते हैं। हम नेक्स्ट जो है हमारे पास वो है convert to bitmap. Bitmap का क्या यूज़ करते हैं कि अगर कोई भी वेक्टर है तो उसे Bitmap में हम कन्वर्ट कर देते हैं। लाइक जैसे हमारे पास ये इलिप्स है या कोई भी पॉलीगन ले लीजिए, ये पॉलीगन, हमने पॉलीगन ले लिया, इसका कलर ब्लू ब्लू कर देते हैं, आउट स्ट्रोक थोड़ा बढ़ा देते हैं, स्ट्रोक कलर, ठीक है, हमारे पास ये पॉलीगन आ गया। अब हमें क्या करना है, अभी हम इसमें कोई भी कलर कुछ भी हम चेंज कर सकते हैं। ये देखिए आप जो भी चाहें जो मर्जी कलर इसमें चेंज कर सकते हैं, लेकिन जब आप जैसे ही ऑब्जेक्ट में जाएंगे इसे bitmap convert to bitmap करेंगे, उसके बाद आप रेजोल्यूशन यहाँ रख सकते हैं कि आपको कितना रेजोल्यूशन चाहिए। ओके, तो ये Bitmap में कन्वर्ट हो गया। सबसे पहली बात तो इसमें कोई कलर आप चेंज नहीं कर सकते। दूसरी बात, Bitmap में जैसे ही कन्वर्ट होता है ये पिक्सल्स में कन्वर्ट कर देता है। अब इसे जैसे ही जूम करके देखेंगे, ये देखिए अब ये पिक्सल्स में कन्वर्ट हो गया, तो ये पिक्सल्स इसमें आ गया। अब ये Bitmap हो चुका है। तो आप समझ गए होंगे कि Bitmap का हम क्या यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। अब है कन्वर्ट टू ऑब्जेक्ट। किसी भी शेप को हम ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर देते हैं। ऑब्जेक्ट में जाएंगे एंड कन्वर्ट टू ऑब्जेक्ट। आप जैसे ही कन्वर्ट टू ऑब्जेक्ट करेंगे, ये देखिए इसका आप Outline और ये फिल दोनों अलग हो गया। सेम चीज़ें आप टेक्स्ट में कर सकते हैं। अगर आप टेक्स्ट में Outline दिए हुए हैं तो आप टेक्स्ट में भी ये चीज़ अप्लाई कर सकते हैं। जैसे हमने टेक्स्ट में Outline देना पड़ेगा तो हम क्या करते हैं, एफ ट्वेल्व करते हैं। एफ ट्वेल्व से ही हमारा ये Outline, Outline पेन ओपन हो जाएगा। यहाँ से इसमें Outline ऐड कर देते हैं जितना देना है, Outline कलर चेंज, ठीक है, ओके ओके कर देते हैं। उसके बाद फिर हम ऑब्जेक्ट में जाएंगे एंड यहाँ से कन्वर्ट टू ऑब्जेक्ट, अब ये, ये भी अलग हो गया। तो इस तरीके से आप इन सब टूल का यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा है वो है ज्वाइन कर्व्स। इसका क्या यूज़ है ये भी देख लेते हैं। जैसे कि हमने पेन टूल से एक लाइन क्रिएट कर लेते हैं। हमने लाइन क्रिएट कर लिया। इसका थिकनेस थोड़ा सा बढ़ा देते हैं हम, यहाँ से बढ़ा दिया। कलर आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं या सेम रहने दें। लाइन को सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद ऑब्जेक्ट में जाइए एंड ज्वाइन कर्व, और यहाँ से आप देखिए राइट साइड में आपको एक पैनल ओपन हो गया, टैब ओपन हो गया। यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शन दिया गया, आप जैसे भी ज्वाइन करना चाहते हैं, जिस फ्लो में करना चाहते हैं, आप यहाँ से सेलेक्ट करके कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से अप्लाई कर दीजिए, यहाँ पे देखिए आप ज्वाइन हो गया। तो इस तरीके से आप ज्वाइन कर्व का यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for watching my video. See you on next video. Bye bye.